मैंने आपको टोटल 22 एडजस्टमेंट्स बताई थी। चुटकियों में क्वेश्चन सॉल्व होते हैं फिर, और क्योंकि अभी दिया नहीं है, देना है, कर्ज है, और वो जो सामने वाली पार्टी है उस पार्टी का नाम है business. Adjustments appearing outside the trial balance, इसमें क्या होता है कि बाहर एडजस्टमेंट गिवन होती है, और ये कुछ मैंने आपको टोटल 22 एडजस्टमेंट्स बताई थी। इसके अलावा 10-12 एडजस्टमेंट और है, वो हम सीखेंगे, बट वो रेयर होता है, आपके लेवल के हिसाब से है, बट ठीक है, एडवांस एडजस्टमेंट्स होती हैं ये। यहाँ पे जो एडजस्टमेंट है वो adjustments appearing inside the trial balance, अंदर ही एडजस्टमेंट्स हैं। ऐसी एडजस्टमेंट जो है करीब करीब 11 एडजस्टमेंट्स हैं, होती और हैं, लेकिन अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, फंडे क्लियर हैं, तो आप बड़े आराम से कर लोगे। चलिए तो एक एक करके एडजस्टमेंट को समझते हैं, डिटेल में समझते हैं कि भाई क्या है। बट इससे पहले कि मैं एडजस्टमेंट्स को बताऊं, एक चीज दोबारा बतला देना चाहता हूं कि एडजस्टमेंट्स के लिए एक सिंपल और सीधी सी बात है, वो ये है कि जो भी डेटा गिवन होता है, आप जो भी अकाउंटिंग ईयर बना रहे हो उस अकाउंटिंग ईयर के सारे खर्चे, क्या बोला, सारे खर्चे और सारी इनकम को आपको कंसीडर करना होता है। क्या करना होता है जी? सारे खर्चे, सारी इनकम को कंसीडर करना होता है। कहने का मतलब यह है कि अगर 1 अप्रैल से हमने अकाउंट बनाया है 31 मार्च तक के लिए, तो इसका गोल्डन रूल यह है कि सारे एक्सपेंसेस आइदर पेड और not paid लेना है। अगर आप सीए करना चाहते हैं और CA Foundation में आप एनरोल करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी को।
अकेडमी ज्वाइन करने का मेरा मेन रीज़न ये था कि मुझे वहाँ पे एक तो टीचर का पढ़ाने का वे बहुत अच्छा लगा और वहाँ पे हमारे पास किसी एक, हमें किसी एक टीचर पे डिपेंड कभी नहीं होना पड़ा कि अगर हमें उनके उनसे ही पढ़ना है तो उन्हीं से पढ़ना है। हमें अगर टीचर को स्विच करना पड़े, हमें किसी और टीचर से बैच अच्छा लगे पढ़ना, तो हम उनके पास जा सकते हैं पढ़ने के लिए।
तो डाउट कैसे होता है?
सर डाउट का टीचर का एक तो आप क्लास, अगर आप लाइव क्लास ज्वाइन करते हैं तो आप ऑन लाइव टीचर से बात करके चैट बॉक्स में, और अब न्यू फीचर ऐड हुआ था अकेडमी में, हम टीचर से ऑन माइक, हम सीधा क्लास ऑन लाइव क्लास में हम उनसे माइक पे भी बात कर सकते हैं।
हाँ, ये एक बहुत अच्छा फीचर है। कई बार ऐसा होता है कि टीचर कहीं बिजी हैं, एंगेज हैं, तो आपको एक ग्रुप मिलता है जिस ग्रुप में आप रह के बाकी बच्चे, let us suppose आपको कोई डाउट है तो आप उस ग्रुप में पोस्ट करते हैं और बाकी बच्चे भी उसका रिप्लाई कर सकते हैं, या टीचर, नो डाउट टीचर तो बाद में रिप्लाई करेंगे। तो ये एक अच्छा फीचर है। अनअकैडमी पर CA Foundation के लिए एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर आपको बेस्ट फैकल्टी मिलती है अपनी क्लासेस के लिए। बैच का नाम है Toppers Batch और ये स्टार्ट हो रहा है 9 मार्च 2022 से। आपके लिए एक स्पेशल ऑफर है, अगर आप VIJAY2022 V I J A Y 2022 ये कोड यूज करते हैं तो आपको subscription पर एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट मिलेगा। 24 महीने की subscription सिर्फ 917 रुपये प्रति माह में मिलता है। रियली ये मजेदार बात है, क्योंकि इतनी कम फीस में शायद आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट को तो ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो अभी विजिट करें और join classes for CA foundation. Adjustment appearing outside the trial balance, मतलब वो एडजस्टमेंट जो ट्रायल बैलेंस के बाहर है उसकी एडजस्टमेंट कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे। सबसे पहले क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक आपके जो एडजस्टमेंट्स गिवन होगी उसके नीचे गिवन होता है। इसके दो एडजस्टमेंट, एक ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड लिखते हैं। कहां लिखते हैं क्रेडिट साइड? ये लिखते हैं जी, ये तो ये समझ गए। और एक बैलेंस शीट जब बनाते हो, ये देख रहे हो बैलेंस शीट, तो बैलेंस शीट में हम क्लोजिंग स्टॉक लिखते हैं। कहां गया क्लोजिंग स्टॉक? ये लाइव स्टॉक, क्लोज टूल्स, ये रहा क्लोजिंग स्टॉक। समझ गए? तो एक बैलेंस शीट में लेते हैं और दूसरा कहां लेते हैं? ट्रेडिंग अकाउंट में। तो ये अब मैं विजुअल नहीं दिखाऊंगा, सामने स्क्रीन पे है वो देखना है आपको। इसलिए मैंने बोला था जब आइटम आप देख लोगे तो याद रहेगा कि मैं क्या बोल रहा हूं। ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड और बैलेंस शीट के एसेट साइड। जब मैं पूछूं कि क्लोजिंग स्टॉक की क्या एडजस्टमेंट होती है, आप यही बोलोगे trading account credit side, balance sheet asset side, दो एडजस्टमेंट होती है। ओके, दूसरा सेकंड है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस या एक्सपेंसेस ड्यू, मतलब वो खर्चे जो अभी पे नहीं किए ये करने हैं। मेरे यहां एक स्टाफ है, मार्च के महीने में सैलरी देनी थी लेकिन वो अप्रैल में दी, मार्च में नहीं दिया, तो मार्च का खर्चा है, लेना पड़ेगा। तो रूल ये कहता है ये जो भी आइटम है वो आइटम ट्रेडिंग का है या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का है, तो जो भी रिलेटेड एक्सपेंस है उसमें ऐड कर देंगे आउटस्टैंडिंग, रिलेटेड एक्सपेंस में ऐड करेंगे और बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड, क्योंकि कर्जा है अभी दिया नहीं है, देना है, क्या करना है, देना है।
देना है।
तो ये हम लोग यहां पे लिखेंगे, जैसे एक एग्जांपल लिया कि salary paid ten thousand and outstanding salary two thousand, salary paid ten thousand and outstanding salary two thousand, तो सैलरी पे किया दस हजार, क्या है ये खर्चा? सैलरी कहां लेते हैं? पीएल अकाउंट के डेबिट में।
डेबिट में।
तो देखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, ये रहा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में सैलरी ली दस हजार ले लिया, दो हजार पे कहता है अभी पे नहीं किया, पे करना है, तो एक्चुअल में खर्चा दस का नहीं है, बारह का है।
बारह का है।
आपकी गली में सब्जी बेचने वाला आया, आपने उससे एक सौ बीस रुपए की सब्जी ली, सौ का नोट पकड़ाया, बोला बीस रुपए कल, खर्चा आज का कितना एक सौ बीस रुपए, सौ रुपए नहीं है। वही बात यहाँ है, तो ऐड कर देंगे आउटस्टैंडिंग दो हजार, और क्योंकि ये पैसा दिया नहीं है, देना है, तो इसलिए outstanding salary दो हजार। Adjustment clear?
Yes sir.
Related expense में ऐड करना है और बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड। दूसरा wages paid during the year eleven thousand, ग्यारह हजार रुपए की वेजेस की खर्चा है, वेजेस कहाँ लेते हैं? ट्रेडिंग में।
Trading.
तो देखो यहाँ पे ट्रेडिंग में लिखा है वेजेस ग्यारह हजार, और नीचे कहता है आउटस्टैंडिंग है एक हजार, अभी देना है, दिया नहीं है, ओ, तो रिलेटेड में क्या करेंगे, ऐड करेंगे, और क्योंकि अभी दिया नहीं है, देना है, कर्ज है, तो इसका मतलब क्या है, कर्ज है तो कंसीडर करना पड़ेगा, तो इसलिए यहां पे ऐड करेंगे और बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड।
Balance sheet liability.
डन।
Yes sir.
तो ये आउटस्टैंडिंग की एंट्री होती है। क्या बताया मैंने, बोला कि ट्रेडिंग या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में रिलेटेड एक्सपेंस में क्या करते हैं, ऐड आउटस्टैंडिंग, और बैलेंस शीट में बोल के बताओ, बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड।
Liability side. Liability side.
आगे अगला है प्रीपेड और अनएक्सपायर्ड एक्सपेंसेस। प्रीपेड और अनएक्सपायर्ड एक्सपेंसेस मतलब अभी पे नहीं किया, ओ सॉरी एडवांस में पे कर दिया। जैसे कई बार क्या होता है कि मान लो बिजली का बिल आया, अब बिल आया मान लो कि दस हजार रुपये का, ये दस हजार पांच सौ का हमने ग्यारह हजार बिल पे कर दिया, तो पांच सौ रुपये एक्स्ट्रा पे कर दिया। क्या ये पांच सौ रुपये आज का खर्चा है? नहीं है।
नहीं।
आपकी गली में सब्जी वाला आया, एक सौ बीस की सब्जी ली, आपने उसे डेढ़ सौ रुपये पकड़ा दिए, उसने बोला दीदी खुले नहीं है, तीस रुपये कल एडजस्ट कर लेंगे, आपने बोल दिया। आज का खर्चा एक सौ बीस है या एक सौ तीस है? वो एक सौ तीस है, एक सौ बीस है या एक सौ पचास है?
एक सौ बीस। एक सौ बीस।
एक सौ बीस रुपये, तीस रुपये आपने एडवांस में दे दिए। एक्चुअल में पैसे कितने दिए? एक सौ पचास।
हाँ।
तो होता क्या है कि ये पूरा खर्चा मान लिया गया है एक सौ पचास रुपये, एक्चुअल में नहीं है ये एक सौ पचास, तो उसमें से जो प्रीपेड है वो माइनस कर देंगे। सब्जी एक सौ पचास माइनस प्रीपेड तीस, बचा
एक सौ बीस।
एक सौ बीस, वो खर्चा है। तो इसलिए जो रिलेटेड एक्सपेंस है उसमें लेस कर देंगे प्रीपेड और बैलेंस शीट में एसेट साइड।
Asset side.
अब रिलेटेड एक्सपेंस कहां आता है? रिलेटेड एक्सपेंस वो कहीं भी आ सकता है, वो हो सकता है ट्रेडिंग में या फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर।
Profit and
ओके, जैसे एग्जांपल लिया, इंश्योरेंस पेड कितना, fifteen thousand for the period of January, क्या बोला है, जनवरी वन टू थाउजेंड ट्वेल्व, तो यार ट्वेल्व बहुत पुराना हो गया है, दो हज़ार बाईस पिक लेते हैं।
Yes sir. Thousand.
एक जनवरी दो हज़ार बाईस से इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस का इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया हमने, ठीक है। जबकि अकाउंटिंग ईयर कब खत्म हो जाता है? अकाउंटिंग ईयर की मजे की बात बोलूं, इसमें बोला है अकाउंटिंग ईयर एक, अच्छा तो अकाउंटिंग ईयर की गड़बड़ हो जाएगी यहाँ पे। चलो मान के चलते हैं, अभी इसी एग्जांपल से समझा रहा हूं तो ये बात समझ में आ जाएगी। मान लो कि ये एक, एक जनवरी दो हज़ार बाईस से अकाउंट चालू होता है और इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को खत्म होता है। अभी हम मान के चल रहे हैं जनवरी से दिसंबर तक अकाउंटिंग ईयर है, जबकि पेमेंट कब की कर दी? 1 जनवरी 2022 से 31 मार्च 2023 तक 15 महीने की पेमेंट करी है।
Hmm.
कितने महीने की पेमेंट करी है? 15 महीने की। समझ में आ रहा है? 1 जनवरी 2022 को अकाउंट चालू होता है, 31 दिसंबर 2022 को अकाउंट क्लोज हो जाता है, जबकि जो पेमेंट है वो 2023 तक कर रखी है, 23 तक कर रखी है। हेलो, तो ये जो 12,000 पे 15,000 पे पे किया है, ये 15,000 कितने महीने का है?
Yes sir.
जनवरी से मार्च कितने महीने होते हैं? 15 महीने, तो 15 महीने लिख दिया।
Yes sir.
जबकि 3 महीने क्या है? प्रीपेड है, तो 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 15,000 15 महीने के लिए, तो 3 महीने का कितना? 3,000 प्रीपेड है ये। तो एक्चुअल में 12,000 पे, मतलब टोटल जो 15 पे किया है, 15 में से 3 माइनस कर दो तो बचे कितने हैं? 12।
बारह हजार।
12 ही साल के खर्चे हैं, वही यहाँ पे लिए। याद करो इसकी एंट्री सिखाई थी हमने, इंश्योरेंस मतलब प्रीपेड, प्रीपेड इंश्योरेंस या insurance premium account debit to cash account. जब हमने पे किया होगा, जब हमने पे किया होगा तो हम एंट्री पास करते हैं at the time of payment of insurance premium, insurance premium account debit to cash account.
Cash account.
आपने ये एंट्री पास कर दी, यहां पे आपने लिख दिया इंश्योरेंस प्रीमियम कितने का, जोर से बोल के बताओ कितना लिख दिया।
पंद्रह पंद्रह हजार।
आपने बोला खर्चा है मेरा 15,000 पे, क्या एक्चुअल में खर्चा है 15,000?
नहीं।
ना, 15,000 एक्चुअल खर्चा नहीं है, ये सोचने वाली बात है, एक्चुअल तो कम है।
बारह हजार।
तो 15 में से ये 3 माइनस करोगे और 12 लिखोगे। तो वही मैंने यहाँ पे बताया है। प्रीपेड इंश्योरेंस, इंश्योरेंस कहाँ लेते हैं हम लोग? पीएल में।
P N L.
तो इंश्योरेंस प्रीमियम 15,000, इसमें से 3,000 माइनस करोगे और बैलेंस शीट में, क्योंकि ये पैसा अगले साल एडजस्ट होगा, एसेट है, प्रीपेड जो एक्सपेंस होते हैं हमारे वो एसेट होते हैं, तो प्रीपेड इंश्योरेंस 3,000, देखो ना यहाँ पे भी लिखा होगा हमने प्रीपेड एक्सपेंसेस, एसेट साइड में आता है। कहां आता है? एसेट साइड में।
Asset side.
लिख लिया, खत्म, क्लियर है। आगे नेक्स्ट है एक्रूड इनकम या income earned but not yet received. Accrued income या income earned but not yet received, तो वो इनकम जो अभी आ, मतलब एक तरीके से हमने काम तो कर दिया लेकिन अभी पैसे नहीं मिले, उसको बोलते हैं एक्रूड इनकम। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो मुझसे रिपोर्ट करते हैं, कभी कोई कमेंट कर रहा होता है YouTube के नीचे आ, कुछ वीडियो जो सैंपल के तौर पे हम लोग डालते हैं, या फिर हमें व्हाट्सअप कर रहे होते हैं बच्चे, या कॉल कर रहे होते हैं, सर बेसिक फंडा क्लियर नहीं है। कोई बात नहीं, आप B Com ऑनर्स के बच्चे हो, B Com प्रोग्राम के हो, सीए में पढ़ रहे हो, किसी भी लेवल पे पढ़ रहे हो, अगर आपके बेसिक फंडे क्लियर नहीं है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि बेसिक चीज़ें आप जरूर क्लियर कर लो। अगर ये लेक्चर जितने भी बच्चे जो अभी बैठ के सामने देख रहे हैं, बहुत ही बढ़िया है, ये अच्छी बात है कि आप चीज़ों को अच्छी तरीके से समझ रहे हो। अगर आप चीज़ें नहीं समझोगे तो डियर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। कई बार क्या होता है कि हमारा बेसिक फंडा क्लियर नहीं है, तो मैं तो कहूँगा, रिकमेंड करूँगा कि आप बेसिक फंडा क्लियर कर लो।
लेकिन अगर आप बेसिक फंडा क्लियर नहीं करते हो तो भी जो चीजें मैं बता रहा हूं अगर उसको आप एक्सेप्ट करने की चालू मतलब एक आदत डाल लो तो बहुत जल्दी चीजें सीख जाओगे। बताता हूं, जैसे कि ये पेन का कलर ग्रीन है, रेड है।
नहीं।
आपको किसी ने तो बोला होगा कि बेटा इस कलर को बोलते हैं रेड, रेड ही है, कहीं भी चले जाओ, पूरे वर्ल्ड में कहीं भी चले जाओ, कलर तो रेड ही बोलेंगे, हाँ या ना?
Yes sir.
ऐसे ही क्या होता है कॉन्सेप्ट्स में होता है। हो सकता है आपके फंडे क्लियर ना हो तो इसलिए चीजें क्लियर ना हो रही हो, लेकिन अभी जो चीजें बताई जा रही है उसको एज it is आप समझना चालू कर दो कि हाँ सर ने जो बोला है वो ये होता है, तो धीरे धीरे आप देखोगे चीजें सीखना चालू कर दोगे। ठीक है, चलो तो एक्रूड इनकम मतलब वो इनकम जो अर्न तो कर ली लेकिन अभी पैसे नहीं मिले। जैसे मान लो मुझे किसी को पढ़ाना है, पढ़ा दिया लेकिन अभी फीस नहीं मिली, ओके, इसको बोलते हैं एक्रूड इनकम या income earned but not yet received. तो इनकम तो है तो रिलेटेड इनकम में ऐड कर देंगे, और क्योंकि पैसा अभी मिला नहीं है, मिलेगा फ्यूचर में, बैलेंस शीट में एसेट साइड। अभी रिलेटेड इनकम में कोई भी हो सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पे ऊपर हेडिंग नहीं डाली। ये ट्रेडिंग भी हो सकता है और प्रॉफिट एंड लॉस भी हो सकता है। क्या बोला? ये ट्रेडिंग अकाउंट भी हो सकता है और प्रॉफिट एंड लॉस भी हो सकता है।
Trading भी हो सकता है। P N L account.
तो ट्रेडिंग अकाउंट बोल लो या फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बोल लो।
Loss
तो जो भी रिलेटेड इनकम है, अच्छा इनकम है ना, एक मिनट, तो फिर तो ये ट्रेडिंग में आएगा नहीं, फिर तो सीधा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आएगा। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में रिलेटेड इनकम में क्या करेंगे जी, ऐड करेंगे और बैलेंस शीट में एसेट साइड क्या कर देंगे, मतलब बैलेंस शीट में एसेट साइड लिख देंगे।
live अच्छा सर।
Commission received during the year twelve thousand and three thousand is is accrued, अभी दिया नहीं है, मतलब मिला नहीं है, मिलेगा।
हम्म।
तो एक्चुअल इनकम कितना है? जैसे मान लो मैं पढ़ा रहा हूं, मान लो किसी बच्चे की फीस है दो हजार रुपये, ठीक है, वो पंद्रह सौ लेके आया, कहता पाँच सौ रुपये नेक्स्ट में दूंगा मैं, तो अभी दिए नहीं है, देने हैं, लेकिन उसकी फीस जो दो हज़ार है उसमें पाँच सौ रुपये तो और ऐड हो, मतलब एक्चुअल में दो हज़ार है, पंद्रह सौ ही मिले, तो पंद्रह सौ इनकम है या दो हज़ार है, दो हज़ार। तो जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है उसमें कमीशन हम यहाँ पे लिखेंगे बारह हज़ार, ऐड कर देंगे एक्रूड तीन हज़ार और बैलेंस शीट में एसेट साइड तीन हज़ार रुपये।
तीन हजार।
ऐसी अगली है इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, हमने एक इनकम एडवांस में रिसीव कर ली। कोई इनकम अगर एडवांस में रिसीव कर लेते हो तो कर्ज होता है वो तुम्हारे लिए, क्या होता है, कर्ज होता है। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो रिलेटेड इनकम है उसमें लेस कर देते हैं एडवांस। बहुत सारे स्टूडेंट हमारे यहाँ पे इलेवेंथ में आते हैं, ट्वेल्थ क्लास एनरोल कर लेते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में आते हैं, सेकंड और थर्ड क्लास थर्ड ईयर भी एनरोल कर लेते हैं, सर तीनों साल पढ़ना है हमें।
तो पढ़ा तो हम फर्स्ट ईयर रहे हैं, लेकिन सेकंड ईयर और थर्ड ईयर की भी फीस उसने एडवांस में दे दी, वो तो इस साल की इनकम नहीं है हमारी। जब वो सेकंड ईयर में पढ़ेगा तो सेकंड ईयर की इनकम है, जो थर्ड ईयर में पढ़ेगा तो थर्ड ईयर की इनकम है, समझे? तो रिलेटेड इनकम में क्या कर देंगे, लेस कर देंगे, क्योंकि वो इसका नहीं है, समझ गए?
Yes sir.
और बैलेंस शीट में क्योंकि ये पैसा अभी एडजस्ट करना है, लायबिलिटी साइड में लिखेंगे हम लोग। कहां लिखेंगे? लायबिलिटीज में। तो इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, कोई इनकम अगर एडवांस में रिसीव कर लेते हैं और रिलेटेड इनकम में लेस करते हैं।
Liability side.
Commission receive during the year fifteen thousand, इसमें तीन हजार पे एडवांस है, तो कमीशन पीएल अकाउंट के क्रेडिट में लेते हैं पंद्रह हजार, तीन हजार माइनस कर दो एडवांस, और बैलेंस शीट में liability side advance commission. Okay, आगे है डेप्रिसिएशन।
Yes sir.
डेप्रिसिएशन को पीएल अकाउंट के डेबिट साइड में लिखते हैं। कहां लिखते हैं जी? पीएल अकाउंट के डेबिट साइड में, क्योंकि खर्चा है, और बैलेंस शीट में रिलेटेड एसेट में लेस करते हैं डेप्रिसिएशन।
Debit side.
रिलेटेड एसेट में लेस एंड पीएल अकाउंट के डेबिट में। नेक्स्ट है एप्रिसिएशन ऑफ फिक्स एसेट्स। किसी एसेट की वैल्यू बढ़ गई, फायदा है ना, इनकम है, तो पीएल अकाउंट के क्रेडिट में, और बैलेंस शीट में जो रिलेटेड एसेट है उसमें ऐड कर देंगे एप्रिसिएशन।
हाँ
इसी तरीके से नेक्स्ट है इंटरेस्ट ऑन लोन, मतलब लोन पे इंटरेस्ट, अभी डेबिट बैलेंस बोल रहा है। यहां पे एक बच्चा मुझसे पूछ भी रहा था, सर डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस क्या होता है? देखो जो इनकम होती है ना उसका क्रेडिट बैलेंस होता है, और जो एक्सपेंसेस होते हैं उसका डेबिट बैलेंस होता है। अब ये इंटरेस्ट ऑन लोन है, तो जो इंटरेस्ट ऑन लोन है इसका डेबिट बैलेंस है, ये खर्चा है, मतलब लोन हमने लिया होगा, अभी इंटरेस्ट दिया नहीं है, देना है, तो पीएल अकाउंट के डेबिट में और बैलेंस शीट में लायबिलिटीज में लेते हैं। पीएल अकाउंट के डेबिट में और बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड।
डेबिट में लायबिलिटीज में।
कोई दिक्कत है?
No sir.
नहीं। फिर interest on capital, interest on capital की बात करें अगर हम लोग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की बात करें तो कैपिटल पे इंटरेस्ट फर्म देती है, तो पीएल अकाउंट के डेबिट में लिखते हैं।
Capital
वजह, business and businessman are two different persons. Business अलग है, बिजनेसमैन अलग है। सुबह सुबह रामलाल अपने घर से दुकान के लिए तैयार होकर जा रहा था, तभी वाइफ बोलती है, अजी सुनते हो, लंच के लिए खाना नहीं भिजवाया जाएगा, चुपचाप दुकान पे पहुंचता ही ना चावल की बोरी भिजवा देना। दुकान पे पहुंचता है, छोटू को बोलते छोटू जरा चावल की बोरी घर पे दे के आ, घर पे दे के आता है। अब जो चावल की बोरी जो यूज कर रहा है, वो जो बैग है दस किलो का वो यूज कर रहा है, वो अपने पर्सनल यूज के लिए कर रहा है, ड्राइंग है ये।
ड्राइंग है।
तो ये कहा जाता है, ये इलेवेंथ क्लास में भी सीखा था, बचपन में भी सीखा था कि बचपन में बोले तो इलेवेंथ क्लास ही बचपन होता है कॉमर्स का, है ना। तो ये बताया था कि अगर कोई बिजनेसमैन बिजनेस से अपने पर्सनल खर्चे के लिए कुछ निकालता है तो उसे ड्राइंग मानते हैं। ऐसे ही बिजनेसमैन ने जो बिजनेस में पैसा लगाया वो कैपिटल है। अगर ये पैसा बिजनेस में नहीं लगाता, किसी को देता तो क्या मिलता? ब्याज मिलता। ये पैसा उसने किसी और को ना देके बिजनेस को दिया है तो ब्याज मिलेगा। और वो जो सामने वाली पार्टी है उस पार्टी का नाम है बिजनेस। बेशक हमारा खुद का है, लेकिन बिजनेस अलग है, बिजनेसमैन अलग है। समझ गए? तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो होता है वो बिजनेस के लिए एक्सपेंस माना जाता है।
Yes sir.
क्या माना जाता है? तो पीएल अकाउंट के डेबिट में और बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड कैपिटल में ऐड कर देंगे interest on capital. Balance sheet में लायबिलिटीज में कैपिटल ऐड कर देंगे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। कोई दिक्कत?
No sir.
ठीक है। अगला है यहां पे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, सेम। अब मान लो बिजनेसमैन ने पैसा घर के खर्च के लिए निकाल लिया तो उस खर्चे पे ब्याज लगेगा। जो पैसा उसने निकाला है, खर्चा मतलब घर के खर्चों के लिए पैसा जो निकाला है वो है तो खर्चे के लिए पैसा, लेकिन पैसा तो निकाला है ना उसने, उस पैसे पे ब्याज लगेगा। अपने घर के खर्च के लिए या मान लो कोई पर्सन कहीं बाहर से पैसे लेता है उधार, तो ब्याज चुकाएगा ना, वही बात यहाँ पे भी है।
Yes sir.
तो पीएल अकाउंट के क्रेडिट साइड, क्योंकि बिजनेस के लिए इनकम है, बिजनेस को पैसे मिल रहे हैं, किससे? बिजनेसमैन से, ब्याज चार्ज किया जा रहा है। तो इन आप जो अकाउंटेंट हो बिजनेसमैन के नहीं हो, बिजनेस के अकाउंटेंट हो।
Business
किसके अकाउंटेंट हो? तो पीएल अकाउंट के क्रेडिट में और बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड कैपिटल में लेस करेंगे interest on Drawing.
business के कैपिटल में लेस होगा interest.
Capital कम हो जाती है इससे। कभी डिटेल में ज्यादा डेप्थ में चर्चा करेंगे, अभी आपको याद रखना है। ये बेसिक फंडे मैं इलेवेंथ क्लास में बहुत डिटेल में समझाता हूं। आगे है फर्दर बैड डेट, वो पैसा जो एक तरीके से डूब गया और बिजनेस जो है वो पूरी तरीके से कैश पे नहीं चलता है। बिजनेस जो है पूरी तरीके से कैश पे नहीं चलता है। बिजनेस में दिक्कत क्या होती है कि ज्यादातर बिजनेस जो है उधार पे चलता है, तो डूबने के चांस भी ज्यादा होते हैं। तो पैसा डूब गया तो पीएल अकाउंट के डेबिट में डूब गया पैसा, और बैलेंस शीट में एसेट साइड डेटर में से माइनस कर देंगे बैड डेट। ये एडजस्टमेंट आपको एज इट इज याद करनी है। मैंने आपको एक से लेकर ये फर्दर बैड डेट तक ग्यारह तक की एडजस्टमेंट समझा दी है। याद करने का तरीका समझ लो। जैसे अगर पूछा जाए फर्दर बैड डेट, तो फर्दर बैड डेट एकदम से क्लिक हो जाना चाहिए दिमाग में। क्या करेंगे? पीएल अकाउंट के डेबिट में बैलेंस शीट में एसेट में से, मतलब एसेट साइड डेटर में लेस करेंगे। क्लिक हो जाना चाहिए ऐसे ही। अगर क्लिक नहीं हुआ तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे, फिर बोलूं मैं। ये पता है ये जो एडजस्टमेंट्स हैं ये कीज हैं क्वेश्चंस की। चुटकियों में क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, फिर फिर पेपर पे उतारना रह जाता है सिर्फ। दिमाग में तो क्वेश्चन पहले ही सॉल्व हो चुका होता है कि इसका क्या करेंगे, समझे? तो जब फंडे क्लियर होते हैं तभी जाके क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। तो ये चीजें बार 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 पढ़ो।